Hello all my dear students, good evening. मैं अभिनव सिंह आप सभी का Examcart Live और एग्जाम कार्ट की एप्लीकेशन पर स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ SSC GD का प्रैक्टिस सेट 5। अभी तक मैं चार प्रैक्टिस सेट करवा चुका हूँ। अगर आपने वो चार प्रैक्टिस सेट अटेंड नहीं किए हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर Examcart Live पर जाकर वीडियोस में देख सकते हैं, आपको मैथ्स के चार प्रैक्टिस सेट दिखाई देंगे। आज ये पांचवा प्रैक्टिस सेट है। ये जो प्रैक्टिस सेट मैं करवा रहा हूं वो हमारी जो बुक है एसएससी कांस्टेबल जीडी की बुक, जो अभी इंडिया की बेस्ट सेलिंग बुक है, इस बुक से ही मैं आपको प्रैक्टिस सेट करवा रहा हूं। इसमें प्रीवियस पेपर के भी क्वेश्चंस रखे गए हैं और प्रैक्टिस सेट भी बनाया गया है जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन को लेकर बनाया गया है। तो ये बहुत ही यूजफुल होगा आपके लिए अगर आप मेरे साथ एनालिसिस करते हैं प्रैक्टिस सेट इसकी। तो अगर आपने हमारा अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो हमारा Telegram channel Examcart Live Telegram channel join करें। यहां पर आपको सारी जानकारियां, बैच से रिलेटेड जानकारियां और साथ साथ पीडीएफ भी आपको मिला करेंगे। तो आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं SSC GD practice set 5, पांचवा प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करते हैं। बस चेक सही है। चलिए बेटा, पांचवा प्रैक्टिस सेट का पहला सवाल का पहला सवाल जो है वो ये रहा आपकी स्क्रीन पर। फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन कहता है कि एक राशि पांच हजार नौ सौ चौरासी रुपए से छह वर्ष में आठ हजार नौ सौ छिहत्तर हो जाती है, तो साधारण ब्याज की वार्षिक दर बताएं। सिंपल इंटरेस्ट का सवाल है। देखिए क्वेश्चन कह रहा है ये पांच हजार नौ सौ चौरासी हमारी प्रिंसिपल है यानी मूलधन है, ये बन जाती है आठ हजार नौ सौ छिहत्तर कितने वर्ष में? छह वर्ष में। पूछता है ब्याज की दर बताएं। ब्याज की दर हमेशा एक साल का कैलकुलेट होता है, ध्यान रखिएगा प्रिंसिपल पर। तो बेटा पहले मैं ब्याज निकालता हूं कि ब्याज कितना हुआ। ब्याज होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। ये राशि इतनी बन गई यानी कितना अधिक हुआ, तो निकालिए ये वैल्यू कितनी अधिक है। तो सिक्स में से फोर गया टू, सत्रह में से आठ गया नौ बन जाएगा यहाँ, और यहाँ आठ, अठारह में से नौ गया नौ और सात में से पांच गया दो, यानी इतने का ब्याज आ रहा है। कितने पर मूलधन क्या है, तो मूलधन है उनसठ सौ चौरासी। बेटा ये इसको काट रहा है दो बार में, यानी छह साल में एक बटे दो, छह साल में एक बटे दो का ब्याज बन रहा है। अगर छह साल में इतना है तो एक साल का निकालना है, ये छह साल में इतनी वैल्यू है तो एक साल में कितनी होगी, तो एक साल में छह यहां नीचे डिवाइड करेंगे, ये 100 पर कैलकुलेट करना, ब्याज की दर का मतलब है 100 पर कैलकुलेट करना। जैसे ही मैं ये 100 पर कैलकुलेट करूँगा, ये जो वैल्यू आएगी ये ब्याज की दर होगी। अब देखिए कैंसिल करेंगे, यहाँ से आंसर आपके सामने आएगा। दो से ये कट रहा है पचास बार में, दो से कटेगा तीन बार में, दो से कटेगा पच्चीस बार में। पच्चीस बटे तीन, पच्चीस बटे तीन परसेंट राइट आंसर है। आर की वैल्यू है पच्चीस बटे तीन, पच्चीस बटे तीन को ही हम आठ सही एक बटे तीन परसेंट लिख सकते हैं, क्योंकि ये आठ तीन चौबीस एक पच्चीस बटे तीन ही बनाता है, यानी ऑप्शन डी सही जवाब है पहले क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक व्यापारी ने दो टेलीविजन तेरह हजार आठ सौ साठ रुपए प्रत्येक टेलीविजन की दर से बेचा, प्रत्येक की दर से, यानी दोनों की सेलिंग प्राइस जो है वो सेम है, वो तेरह हजार आठ सौ साठ है। एक टेलीविजन को वो 10 परसेंट के प्रॉफिट पर बेच रहा है और दूसरे को 10 परसेंट के लॉस पर बेच रहा है, तो कहता है कि उसका कुल लाभ यानी नेट पर, टोटल पर कितना परसेंट प्रॉफिट या लॉस हो रहा है। एक बात आप ध्यान रखेंगे कि अगर दो वस्तु की सेलिंग प्राइस सेम हो, दो वस्तु की सेलिंग प्राइस सेम हो और पहली वस्तु को जितने परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा जाए, दूसरी वस्तु को उतने ही परसेंट पर अगर लॉस पर बेचा जाए, तो जो नेट होता है, जो नेट इफेक्ट होता है वो हमेशा लॉस होता है, हमेशा ये लॉस होता है। और इस लॉस की वैल्यू होती है X square upon hundred percent, X square upon hundred percent. अगर ये X percent profit X percent loss है तो नेट पर हमेशा लॉस होगा और लॉस की वैल्यू होगी एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड। अब ये एक्स की वैल्यू क्या दे रखा है, ये कहता है पहले पर टेन परसेंट का प्रॉफिट और दूसरे पर टेन परसेंट का लॉस, तो आंसर एक्स की वैल्यू टेन है, आंसर होगा टेन स्क्वायर अपॉन हंड्रेड। तो बेटा हंड्रेड से हंड्रेड खत्म, आंसर होगा वन परसेंट का लॉस, वन परसेंट का लॉस यानी ऑप्शन ए सही जवाब है, ए राइट आंसर होगा, ए सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कुछ आदमी एक काम को बारह दिन में कर सकते हैं, तो उससे दुगना आदमी आधे काम को कितने समय में पूरा करेंगे, उससे दुगना आदमी आधे काम को कितने समय में पूरा करेंगे। पहले इस बात को समझिएगा कि किसी एक काम को, किसी एक काम को बारह दिन में किया जाता है, ट्वेल्व डेज में किया जाता है। अगर हम दुगने आदमी लगाएँगे तो क्षमता भी दुगनी हो जाएगी, और क्षमता अगर दुगनी होगी, क्षमता और समय का संबंध उल्टा का होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का होता है। अगर आप क्षमता को दुगनी करेंगे तो समय आधा हो जाएगा, यानी दुगनी क्षमता से अगर दुगने आदमी करवाएँगे तो यही पूरा काम, एक पूरा काम होने में छह डेज का समय लगेगा अगर दुगनी क्षमता से काम करवाएँगे तो पूरा काम। वो कहता है पूरा करना ही नहीं है, आपको आधा काम करना है, तो आधा काम करने में कितना समय लगेगा, three days. Three days right answer होगा, यानी डी सही जवाब हो जाएगा, डी राइट आंसर होगा सवाल का। कितने आसान से सवाल है, आप जब भी मेरे साथ मॉक टेस्ट लगाएँ तो आप वीडियो को पॉज करके पहले खुद से सोल्व करें क्वेश्चन को और फिर मेरा सॉल्यूशन देखें कि मैं कैसे बताता हूं, और लास्ट में जरूर बताएँ कि आपने कितने सही और कितने गलत कर दिए। ठीक है, अगला सवाल कहता है 10 मीटर चौड़ाई की एक गली 200 मीटर इंटू 180 मीटर के माप वाले आयताकार उद्यान को बाहर से घेरती है, तो उस पथ का क्षेत्रफल क्या है, उस रास्ते का क्षेत्रफल क्या है। देखिए ये सवाल एक्चुअली है क्या, ये है ऐसा आयताकार एक मैदान है जिसकी लंबाई चौड़ाई बताई गई है 200 लंबाई है, 180 चौड़ाई है। इसके बाहर एक रास्ता बना दिया गया, इसके बाहर एक ऐसा रास्ता बना दिया गया है और इस रास्ते की जो चौड़ाई है वो बताई गई है 10 मीटर, 10 मीटर। तो आपसे पूछा जाता है इसी रास्ते का आप क्षेत्रफल बताएँ, इस रास्ते का क्षेत्रफल बताएँ। तो मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूं कि इस रास्ते का जो क्षेत्रफल होता है, एक रिजल्ट लिख रहा हूं, उसे याद रखिएगा। ये क्वेश्चन जनरली रिपीट होता ही होता है। अगर किसी मैदान के बाहर हम रास्ता बनाते हैं और रास्ते की चौड़ाई अगर x है तो उस रास्ते का जो क्षेत्रफल होता है, एरिया ऑफ पाथ, रास्ते का क्षेत्रफल ये बराबर होता है two x into L plus B और प्लस टू एक्स। अगर बाहर बनाया जाए तो प्लस टू एक्स, अगर अंदर बनाया जाए तो माइनस टू एक्स हो जाएगा। जहां एल और बी लंबाई और चौड़ाई है और एक्स जो है वो रास्ते की चौड़ाई है। अब मान पुट कर दीजिए बेटा, एक्स की वैल्यू 10 है तो ये 10 दूना क्या बन जाएगा 20, और एल प्लस बी, एल है 200 और ये है 180, तो दोनों का सम कितना हो जाएगा 380, और फिर ये 20, 380 प्लस 20 ये तो 400 बनेगा, और 20 में 400 मल्टीप्लाई करेंगे 8000, यानी 8000 सही जवाब होगा option A, option A right answer होगा। देखिए मैं ये डिस्कस नहीं कर रहा हूं कि ये फॉर्मूला कहां से आया, ये आप बैच में देखेंगे कॉन्सेप्ट से कि ये चीजें बनती कहां से है, लेकिन ये प्रैक्टिस सेट है, बेस्ट तरीके से आपको आगे बढ़ना है तो आपको रिजल्ट याद रहना चाहिए। आगे बढ़ते question number five. Question number five कहता है कि सीसा का एक ठोस घन जिसके किनारे की माप 44 सेंटीमीटर, यानी एक घन क्यूब है जिसकी साइड दी हुई है 44 और उससे आपको 4 सेंटीमीटर व्यास वाले गोलाकार गोलियाँ बनानी है, तो कितनी गोलियाँ बना सकते हैं? देखिए जब हम किसी एक मटेरियल से दूसरा मटेरियल बनाते हैं, अगर मटेरियल वेस्ट ना हो तो दोनों की वॉल्यूम बराबर हो जाएँगे, यानी इस घन का, यानी इस क्यूब का जो आयतन होगा ना, ये बराबर होगा वॉल्यूम ऑफ, ये जो गोलाकार गोलियाँ स्फीयर है, स्फीयर की वॉल्यूम के बराबर होगा। अब ऐसे कितनी गोलियाँ बनानी है, तो एक, एक स्फीयर की वॉल्यूम ये है, तो n माना कि n गोलियाँ बनानी है तो n स्फीयर की कितनी हो जाएगी, n इंटू एक स्फीयर की वॉल्यूम। अब आप बताइए क्यूब का आयतन क्या होता है, तो क्यूब का आयतन होता है भुजा की क्यूब, और भुजा कितनी है 44, तो ये 44 की क्यूब आ जाएगी।
स्फीयर का आयतन क्या होता है? स्फीयर का आयतन होता है four by three pi r cube. Pi का मान होता है बाईस बट्टे सात आर क्यूब. आर क्या है? व्यास है चार सेंटीमीटर, व्यास डायमीटर। देखिए ये व्यास होता है, ये व्यास पूरी रेखा सेंटर से जाने वाली, ये व्यास, ये चार है और ये इसका आधा रेडियस होता है, यानी रेडियस कितना होगा? दो, तो ये दो की क्यूब है। अब इसे सोल्व करेंगे थोड़ा, कोई भी चौवालीस का क्यूब निकालने की जरूरत नहीं है, मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं 44 into forty four into forty four और इधर आ जाएगा n into four by three और इंटू बाईस बाई बटा सात इंटू दो की क्यूब आठ बन जाएगी। अब इसे कैंसिल आउट कीजिए, आंसर आपके सामने है। देखिए 22 से ये 44 कट जाएगा दो बार में और दो से चार कट जाएगा दो बार में, चार से आठ कटेगा दो बार में, चार से चौवालीस कटेगा ग्यारह बार में, और ये दो दो चार चार इस चौवालीस को ग्यारह बार में काटेंगे तो इधर आ गया 121। एन का मान सात या इक्कीस इधर फेंकेंगे, इधर 121 है, 121 में हम 21 गुना करेंगे, यही हमारा आंसर है, यही हमारा आंसर है। अब यूनिट डिजिट से अगर बात करें तो देखिए यूनिट डिजिट तो एक आ रही है, यानी ये और ये तो आंसर हो नहीं सकते, ये दोनों आंसर हो नहीं सकते। अब या तो इसको गुणा कीजिए या देखिए कौन सी संख्या 11 से कट रही है, 11 से कौन सी संख्या कट रही है वही आंसर होने वाला है, और 3 से कौन सी संख्या कट रही है, क्योंकि इसमें 11 भी मौजूद है 3 भी मौजूद है, या तो गुणा कीजिए या ये सारी चीजें चेक कीजिए। अगर आपको 11 से विभाजिता चेक करनी है तो 11 से विभाजिता का नियम होता है कि ऑल्टरनेट प्लेस का जो सम है उनका डिफरेंस या तो जीरो होना चाहिए या 11 का मल्टीपल होना चाहिए। देखिए इनका प्लेस ऑल्टरनेट प्लेस चार एक पांच है और ये पांच दो सात है, इनका डिफरेंस ना तो जीरो है ना तो 11 से कट रहा है, यानी ये हो नहीं सकता, ये गलत है, ये नहीं हो सकता। तीन खत्म हो गए तो सबसे पहले एक को टिक कर लीजिए। अब देख लीजिए इसमें ग्यारह भी मौजूद है। देखिए ऑल्टरनेट एक और पांच छह है और दो और चार छह, छह माइनस छह जीरो बन रहा है। और मैंने कहा था कि अगर ऑल्टरनेट प्लेस का जो सम है उसका डिफरेंस या तो जीरो या ग्यारह का मल्टीपल आ जाए, that means कि वो संख्या ग्यारह से विभाजित होती है। ठीक है बेटा, तो आंसर ए, ए सही जवाब हो जाएगा। देखिए ये सवाल है, कहता है वर्गमूल निकाले, कितना बड़ा सा लग रहा है देखने में, लेकिन कितना आसान होने वाला है ये। इसका वर्गमूल 0.324 है इंटू 0.081 है इंटू 4.624 है अपॉन 1.5625 है इंटू 0.0289 है इंटू 72.9 है इंटू 64 है। इसका वर्गमूल निकालना सबसे बड़ी समस्या ऐसे सवालों में बच्चे के साथ होती है दशमलव की। तो पहले दशमलव को यहां से खत्म करने की कोशिश कीजिए। देखिए डेसिमल जब हटाते हैं तो नीचे उतने ही डिजिट आते हैं, उतने ही जीरो आते हैं जितने डेसिमल के बाद नंबर ऑफ डिजिट हैं। यहां डेसिमल के बाद नंबर ऑफ डिजिट थ्री है, तो यहाँ तीन ज़ीरो आएँगे तो यहाँ से तीन ज़ीरो, यहाँ से तीन ज़ीरो, छह ज़ीरो और यहाँ से तीन ज़ीरो, यानी ऊपर में नौ ज़ीरो नीचे में आएँगे। फिर यहाँ से देखिए, यहाँ डेसिमल के बाद चार है तो चार, फिर यहाँ भी चार है आठ और यहाँ एक है तो यहाँ भी नौ ज़ीरो आएँगे, तो ऊपर भी नौ ज़ीरो, नीचे भी नौ ज़ीरो, डेसिमल खत्म हो चुका है। डेसिमल का कोई रोल नहीं, हटा दीजिए यहाँ से, डेसिमल कट चुका है आपस में। अब आगे इनका वर्गमूल बते, 324 का वर्गमूल क्या होता है अठारह, इक्यासी का वर्गमूल क्या होता है नौ, छियालीस सौ चौबीस का वर्गमूल क्या होता है अड़सठ, और 15,625 का वर्गमूल क्या होता है 125, दो सौ नवासी का वर्गमूल क्या होता है सत्रह, सात सौ उनतीस का वर्गमूल होता है सत्ताईस और चौसठ का वर्गमूल होता है आठ। बेटा ये आंसर है। अब काट पीट कीजिए, काटेंगे अगर तो सत्रह चौके अड़सठ, चार से कटेगा आठ दो बारी में और दो से कटेगा अठारह नौ बारी में, और नौ से कट रहा है ये सत्ताईस तीन बारी में और तीन नौ को तीन बार में, यानी तीन बटे एक सौ पच्चीस राइट आंसर है। तीन बटे एक सौ पच्चीस सही जवाब है। चूंकि ऑप्शन में चीजें दशमलव में दी हुई है तो हम भी दशमलव में कन्वर्ट करेंगे। याद रखिएगा किसी भी संख्या में जब भी आपको 125 से भाग देना हो तो भाग मत दीजिए, आप ऊपर नीचे आठ मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं, आठ मल्टीप्लाई करते हैं तो नीचे की जो संख्या वो थाउजेंड बन जाएगी और थाउजेंड से भाग देना आसान है। ऊपर की संख्या चौबीस है और नीचे की संख्या थाउजेंड बन जाएगी। और देखिए यहाँ चूंकि तीन जीरो है, थ्री जीरो है, तो डेसी यहाँ थ्री डिजिट पहले डेसिमल लगाइए, तो थ्री डिजिट पहले लगाएंगे टू फोर, एक डिजिट और लगाएंगे यानी पॉइंट जीरो टू फोर, जो कि ऑप्शन सी सही जवाब होगा। तो सी राइट आंसर होगा इसका। आशा है कि सवाल बहुत आसानी से क्रिस्टल क्लियर तरीके से समझ में आया होगा आपको। अगला सवाल कहता है एक पंसारी एक थैला गेहूं दस परसेंट लाभ पर बेचता है, इस पर उसका लाभ यदि 180 रुपए रहा हो तो उसने गेहूं कितने में खरीदा। देखिए ऐसे सवाल को तो आप पता नहीं मर्जी कितने तरीके से सोल्व कर सकते हैं। जो सबसे आसान बच्चों को लगता है वो बता रहा हूं। उसका लाभ है 10 परसेंट, लाभ की परसेंटेज वैल्यू 10 है और लाभ की पैसे की वैल्यू 180 है। अगर 10 परसेंट एक सौ अस्सी रुपया है, कितने में खरीदा, यानी कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस को हम 100 परसेंट से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी उसकी जो सीपी है उसे हम 100 परसेंट कहते हैं। आप बताइए अगर 10 परसेंट की वैल्यू 180 है तो 100 परसेंट की वैल्यू क्या होगी? यहां जीरो लगा दीजिए, 100 बन जाएगा, तो इधर भी जीरो आएगा, आंसर आएगा 1800। 1800 सही जवाब होगा option C, C right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक वस्तु को रुपए एक हजार अस्सी में बेचकर उसके लागत मूल्य का एक बटे आठ भाग लाभ कमाया जाता है। देखिए प्रॉफिट का फ्रैक्शन मान बताया गया एक बटे आठ, यानी आठ पर एक का लाभ कमाया जाता है, यानी उसकी जो कॉस्ट प्राइस है वो आठ है और एक का लाभ है तो उसकी सेलिंग प्राइस नौ होगी, यानी आपको सीपीएसपी पता चल चुका है रेशियो। इसी नौ रेशियो की वैल्यू वो कहता एक हजार अस्सी है। अगर इसी नौ की वैल्यू एक हजार अस्सी है तो एक का मान क्या होगा? देखिए नौ में क्या गुना करेंगे तो बारह नौ में एक सौ आठ होता है, एक सौ बीस, यानी एक यूनिट की वैल्यू एक सौ बीस है तो आठ यूनिट की वैल्यू क्या होगी, एक सौ बीस गुना करेंगे तो बारह आठ छियानवे, आंसर होगा नौ सौ साठ। नौ सौ साठ सही जवाब होगा, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इस सवाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। क्वेश्चन कह रहा है इसका महत्तम समापवर्तक बताए। एलसीएम एचसीएफ का सवाल है, ध्यान रखिएगा कभी भी भिन्न का आपसे एलसीएम या एचसीएफ पूछा जाता है, जैसे दो बटे तीन, ग्यारह बटे पंद्रह, सत्ताईस बटे पैंतालीस आपसे पूछा जा रहा है। बेटा इसका अगर आपसे एचसीएफ पूछा जा रहा है तो ध्यान रखना जिस भिन्न का एचसीएफ पूछे उसमें ऊपर वाली संख्या का एचसीएफ कैलकुलेट करना होगा, यानी आपको दो ग्यारह सत्ताईस का एचसीएफ निकालना होगा और नीचे वाली संख्या का एलसीएम निकालना होगा, यानी तीन पंद्रह और पैंतालीस का एलसीएम निकालना होगा। अगर यहां एलसीएम पूछा जाता, अगर यहां एलसीएम पूछा जाता तो ऊपर वाली संख्या का एलसीएम निकालना पड़ता और नीचे वाली संख्या का एचसीएफ कैलकुलेट करना पड़ता। तो बेटा इसको अगर हम सोल्व करते हैं तो दो ग्यारह सत्ताईस, दो ग्यारह सत्ताईस का एचसीएफ क्या होगा, महत्तम समापवर्तक क्या होगा, यानी महत्तम समापवर्तक का मतलब इसमें से क्या कॉमन आ जाएगा, तो दो और ग्यारह में कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी इसका एचसीएफ एक होगा। और तीन पंद्रह पैंतालीस का एलसीएम पैंतालीस, पैंतालीस होगा, यानी आंसर होगा वन बाई फोर्टी फाइव, यानी ए सही जवाब है, ए राइट आंसर होगा इस सवाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन कहता है x का 20 परसेंट वाई का 30 परसेंट बराबर। भाई साहब ये सवाल कितना आसान होता है, देखिए मौखिक कर सकते हैं आप। X का 20 परसेंट is equal to Y का 30 परसेंट है। भैया देखिए परसेंट से परसेंट खत्म हो जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, यहां बचेगा दो, यहां बचेगा तीन। अब x के सामने क्या नंबर है तीन और y के सामने क्या नंबर है दो, यानी x का मान तीन होगा और y का मान दो होगा। आपसे यही पूछा जा रहा है x y, तो तीन दो, यानी ऑप्शन डी सही जवाब होगा, डी राइट आंसर होगा। कितना आसान सरल सा सवाल। देखिए SSC GD का जो एग्जाम है इसमें कोई बहुत बड़ी चीज आपसे नहीं पूछी जाएगी। ऐसे ये सब एग्जाम क्लियर करने का एक ही रास्ता है, सिलेबस। आप हर सब्जेक्ट की पूरी सिलेबस की जानकारी रखें, बहुत टू द पॉइंट पढ़ें, आप सारे सवाल कर पाएंगे, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा आपसे।
अगला सवाल कहता अशोक की आयु और प्रदीप की आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है। यदि अशोक की आयु छह वर्ष बाद 26 वर्ष हो जाती है तो प्रदीप की वर्तमान आयु बताएँ। मुझे यह बताइए कि अशोक की जो आयु है अगर छह वर्ष बाद 26 है तो आज कितनी होगी? तो आज 20 साल रही होगी। और आज अशोक और प्रदीप की आयु का अनुपात बताया हुआ चार अनुपात तीन, यानी आज अशोक की जो आयु होनी चाहिए वो चार यूनिट होनी चाहिए। इसी चार यूनिट की वैल्यू वो 20 साल कह रहा है। अगर चार यूनिट की वैल्यू 20 साल है तो एक यूनिट का मान पांच साल होगा और तीन यूनिट का मान तीन पच्चीस पंद्रह साल होगा, यानी 15 इयर्स राइट आंसर हो जाएगा। प्रदीप की वर्तमान आयु आपसे पूछी जा रही है, प्रदीप की वर्तमान आयु 15 इयर्स होगी, यानी बी सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दो लड़कियों की आयु का अनुपात, फिर से एज का सवाल आया, दो लड़कियों की आयु का अनुपात पांच अनुपात सात है। दो लड़कियों की आयु का अनुपात पांच अनुपात सात है। आठ वर्ष पहले, सबसे पहले तो ये देखिए पांच अनुपात सात कहां कहां बन रहा है, कौन कौन से ऑप्शन में बन रहा है, तो सारे ही ऑप्शन में बन रहा है, तो कुछ भी देखने की फिर जरूरत नहीं पड़ी। ठीक है बेटा, अब आगे देखो, कह रहा आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात सात अनुपात तेरह हो जाता है। आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात सात अनुपात तेरह हो जाता है। ये आठ वर्ष बाद हुआ है। ऐसे सवालों में आपको क्या करना है, कभी भी किसी रेशियो में कोई संख्या जोड़ते हैं तो उसके बीच का अंतर नहीं चेंज होता, अंतर इसका चेंज नहीं होता है बेटा। तो आप इसका अंतर देखिए, इसका अंतर कितना है दो और इसका अंतर कितना है छह, ये सेम होने चाहिए, सेम होने चाहिए ये अंतर। तो सेम कैसे बनाएंगे, यहां तीन गुना करेंगे, अगर तीन गुना करेंगे तो ये जो पांच है ये पंद्रह बन जाएगा, सात जो है इक्कीस बन जाएगा, इक्कीस। अब जरा गौर से सुनना, सवाल में कहता है कि आठ साल पहले, यानी वर्तमान में 21 थे, आज 13 है, तो कितना साल पहले गए, आठ साल, यानी तुम आठ साल पहले ही जा रहे हैं। यहां रेशियो के अकॉर्डिंग भी आठ साल और सवाल के अकॉर्डिंग भी आठ साल, तो आठ की वैल्यू आठ ही है, तो यूनिट की वैल्यू एक ही आ गई। तो कहता है उसकी वर्तमान उम्र क्या होगी, तो यही भैया उसकी वर्तमान उम्र है पंद्रह और इक्कीस, पंद्रह और इक्कीस वर्तमान उम्र, यानी सी हो जाएगा सही जवाब, सी राइट आंसर होगा। देखिए ऐसे सवालों को आप एक्स से भी सोल्व कर सकते हैं, लेकिन जरूरत नहीं है, आप बिना एक्स के सोल्व करेंगे ऐसे ट्रिक से तो स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी आपकी, वो फायदा करेगा आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है आठ संख्याओं का औसत चौदह है, उन्हीं में से छह संख्याओं का औसत सोलह है, तो शेष दो संख्या का औसत क्या होगा। देखिए आठ संख्या का औसत जो है वो चौदह है, इन्हीं में से छह संख्याओं का औसत 16 है, तो बाकी की दो संख्या का औसत बताएँ। सबसे पहली बात कि औसत कभी भी संख्या पर डिपेंड नहीं करता। आप ये जो संख्या इसके रेशियो निकाल सकते हैं, दो कट जाएगा एक, तीन और चार बारी में, ये इनकी संख्या आ जाएगी। अब चार संख्या का औसत चौदह है, जिसमें से तीन संख्या का सोलह है, तो एक संख्या का बताएँ। मेरी बात बड़ा ध्यान से सुनिएगा। अगर औसत चौदह है, औसत का मतलब होता है सबका मान चौदह है, यानी ये भी चौदह होगा और ये भी चौदह होगा। इसको चौदह बनाने के लिए दो घटाना पड़ेगा और ऐसी ऐसी तीन संख्याओं में से घटाना पड़ेगा। हर संख्या में से दो दो घटाएँगे तो टोटल छह घटेगा, तो छह घटा दीजिए, चौदह माइनस छह, आंसर क्या होगा? आठ। आठ राइट आंसर हो जाएगा बी। देखिए ऐसे सवालों को बच्चे बेसिक से भी सोल्व करते हैं कि योगफल निकाल लेते हैं कि आठ संख्या का चौदह है तो योगफल हो जाएगा चौदह अठे एक सौ बारह और इनका सोलह छाके छियानवे हो जाएगा। तो छियानवे को एक सौ बारह बनाने के लिए हम यहाँ पर क्या लिख दें तो वहाँ से भी आपका आंसर आ जाएगा सोलह। यहाँ पर प्रोडक्ट सोलह आना चाहिए तो सोलह बनाने के लिए आठ लिखेंगे। ऐसे भी बहुत बच्चे सवाल को सॉल्व करते हैं, लेकिन मैं एक्स का प्रयोग ही बहुत कम करना चाहता हूं। आप कॉन्सेप्ट से समझेंगे सवाल को तो बहुत ही मजा आता है सवाल करने में और दिमाग का प्रयोग बहुत ज्यादा होता है, इसीलिए ऐसे मेथड को प्रेफर किया कीजिए। कहता है थर्टी पॉइंट सिक्स किलोमीटर प्रति घंटे की गति निम्नलिखित में से किसके बराबर है? भैया ये किलोमीटर प्रति घंटे में, ये है किलोमीटर प्रति घंटे में, आपने इसे मीटर पर सेकेंड में बदलना है, सारे ऑप्शन मीटर पर सेकेंड में। किलोमीटर प्रति घंटे को जब मीटर पर सेकेंड में बदलते हैं तो कुछ नहीं, यहाँ पांच बटे अठारह गुना करना पड़ता है, पांच बटे अठारह। अब देखिए अठारह इसको काट लेगा, अठारह कम अठारह बारह, एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस को सात बार में काटता है, यानी वन पॉइंट सेवन में काट रहा है, सत्रह पच्चे पचासी, ये एट पॉइंट फाइव आ जाएगा बेटा, eight point five option A, option A होगा सही जवाब। तो देखिए अभी तक आपको बहुत मजा आ रहा होगा, आप जीडी का सेट देखें, इतना आसान और प्यारा प्यारा सा सवाल है कि सवाल करने में सवाल खुद चाहता है आप सारे सवाल को सॉल्व करके जाएं, कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं आपसे। ये देखिए बेटा क्वेश्चन कह रहा है 200 मीटर लंबी ट्रेन 36 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलकर एक पुल को पार करने में 55 सेकेंड लेती है, तो पुल की लंबाई बताएँ। तो पहले देखिए उसकी चाल है 36 किलोमीटर प्रति घंटा। मैंने आपको अभी समझाया किलोमीटर प्रति घंटे को बदलने के लिए पांच बटे अठारह गुना करते हैं, यानी अठारह दूना छत्तीस, यानी इसकी जो चाल है वो है 10 मीटर पर सेकेंड, यानी ये एक सेकेंड में 10 मीटर दूरी तय करती है, एक सेकेंड में ये 10 मीटर की दूरी तय करती है। तो बेटा वो कितने सेकेंड में पार किया? 55 सेकेंड में, एक के जगह पर 55 रखेंगे तो इधर भी 55 आके ये 510 मीटर 550 मीटर बना लेगा, यानी 55 सेकेंड में ये 550 मीटर की दूरी तय करेगी। इस 550 मीटर, जब भी ट्रेन किसी वस्तु को पार करती है तो दूरी उसकी लंबाई प्लस वस्तु की लंबाई होती है। तो इस 550 में वस्तु की जो लंबाई है, वो ट्रेन की जो लंबाई है वो 200 है, तो उस वस्तु यानी पुल की लंबाई कितनी होगी, तो 350 होगी। 350 सही जवाब होगा, 350 यानी सी राइट आंसर हो जाएगा। सी होगा बेटा सही जवाब, C right answer. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डीआई आ चुका है आपके सामने और डीआई के सवाल तो डुएबल होते हैं, बहुत आसान, बच्चे को करना आना चाहिए डीआई। क्वेश्चन कहता है कि ये एक डायग्राम बताया गया है जिसमें बताया गया किसी इलाके में छात्रों का स्कूल जाने का प्रयोग की जाने वाली विभिन्न विभिन्न विधियों, मतलब बच्चे स्कूल कैसे जा रहे हैं, किस ट्रांसपोर्ट का यूज कर रहे हैं वो बताया गया। कार से छह बच्चे जा रहे हैं, बस से पंद्रह बच्चे, मोपेड से ग्यारह बच्चे, बाईसाइकिल से अठारह बच्चे, रिक्शा से सोलह बच्चे जा रहे हैं, ठीक है। ये आपका डेटा दिया हुआ। अब आपसे कहता है उस इलाके से बस का प्रयोग करने वाले छात्रों का प्रतिशत क्या है, तो भैया बस से पंद्रह बच्चे जा रहे हैं, पंद्रह बच्चे जा रहे हैं और टोटल बच्चे कितने हैं, वही प्रतिशत मतलब क्या होता है जिसका मान निकालना अपन टोटल संख्या, टोटल कितने हैं, तो पंद्रह छह इक्कीस आ गया और इक्कीस और पंद्रह छह इक्कीस और इक्कीस और ग्यारह बत्तीस, बत्तीस अठारह पचास और पचास सोलह छियासठ, छियासठ बच्चों में पंद्रह बच्चों का प्रतिशत क्या, परसेंट बनाने के लिए सौ गुना करेंगे, तीन से कटेगा पांच बार में, तीन से कटेगा बाईस बार में, दो से कटेगा ग्यारह, दो से कटेगा पचास, यानी ढाई सौ बटे ग्यारह, ग्यारह देखिए कहां है, ग्यारह एक ही ऑप्शन में है तो टिक कर दीजिए, नीचे ग्यारह आना चाहिए, ग्यारह एक ही ऑप्शन में, सोल्व भी मत कीजिए, वही राइट आंसर है, सही जवाब। अगला सवाल, परिवहन के अपने साधन के रूप में कार और रिक्शा का प्रयोग करने वाले छात्रों का अनुपात क्या है। देखिए कार कितने लोग प्रयोग कर रहे हैं, तो कार कर रहे हैं छह लोग और रिक्शा कितने लोग, सोलह, इनका अनुपात पूछ रहा है भैया, कितना आसान है, छह सोलह, दो से कट जाएगा तीन और आठ, तीन और आठ सही जवाब है, option D, option D right answer हो जाएगा, डी सही जवाब। अगला सवाल कहता है उस इलाके में से कितने छात्र आते हैं, तो अभी तो हमने जोड़ा कि कितने छात्र आते हैं, छियासठ छात्र आते हैं, छियासठ छात्र। लेकिन देखिए 66 ऑप्शन में नहीं है, क्यों? क्योंकि यहां जो छात्रों की संख्या का यूनिट दिखाया गया है ना, वो एक यूनिट 10 छात्र को रिप्रेजेंट करता है। अगर एक यूनिट 10 छात्र को रिप्रेजेंट करता है तो छियासठ यूनिट कितने को रिप्रेजेंट करेगा, तो छियासठ यूनिट 660, 660 राइट आंसर है ऑप्शन डी, ऑप्शन डी सही जवाब होगा, डी होगा बेटा राइट आंसर। अगला सवाल, किसी मशीन के मूल्य में प्रतिवर्ष पांच प्रतिशत की हानि होती है, उसकी वर्तमान मूल्य दो लाख है तो दो वर्ष बाद उसकी मूल्य क्या होगी? बेटा ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे सोल्व करेंगे, देखिएगा ध्यान से, बिना किसी फॉर्मूले के सोल्व कर सकते हैं आप। पांच परसेंट का फ्रैक्शन मान होता है एक बटे बीस, यानी उसकी कीमत अगर बीस थी तो एक कम हो चुकी है, यानी आज उसकी कीमत उन्नीस है। ऐसा एक साल में, दो साल के लिए पावर लगा दीजिए इस पे, अगर इस पे पावर लगा देंगे तो ये बन जाएगा, यानी पहले अगर ये चार सौ था तो आज ये तीन सौ इकसठ है। इसी चार सौ की वैल्यू बताई गई है, कितनी बताई गई? दो लाख। भैया ये बताया गया है दो लाख बताया गया। बताइए चार सौ इस दो हजार को काटेगा पांच बार में और डबल जीरो, यानी पांच सौ का रिलेशन है, तो यहां भी पांच सौ गुना कर दीजिए, आंसर आ जाएगा बेटा डबल जीरो पांच एकम पांच और छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी, यानी एक लाख अस्सी हजार पांच सौ, एक लाख अस्सी हजार पांच सौ, यानी ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही जवाब है इस सवाल का। तो आशा है बहुत ही आपको आसान लग रहा होगा सारा क्वेश्चंस, देख रहे हैं कितने आसान तरीके से आप कर सकते हैं सवाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर सरलीकरण का सवाल है, और ये सवाल आप तभी कर पाएंगे जब आपको बॉडमास रूल पता होगा कि पहले ब्रैकेट आता है, फिर ऑफ आता है, ऑफ का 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 मान फिर करते हैं, फिर डिवीजन करते हैं, फिर मल्टीप्लीकेशन करते हैं, फिर एडिशन और फिर सब्सट्रैक्शन करते हैं। ये बॉडमास रूल है। तो देखिए सवाल है थ्री, मैं सवाल को पहले लिख लेता हूं ताकि आप एक एक स्टेप समझे। सवाल है थ्री डिवाइडेड बाय, और यहां ब्रैकेट लगा हुआ five minus five, again divide का साइन है और सिक्स माइनस सेवन है ये, और इनटू का साइन है एट और प्लस नाइन लिखा हुआ है, ब्रैकेट लगा हुआ है, और नीचे है फोर प्लस फोर और इनटू का साइन है फोर और डिवाइडेड बाय फोर और फिर यहाँ ऑफ लगा हुआ है फोर। बेटा बॉडमास रूल लगाइए यहाँ, बॉडमास रूल, बॉडमास रूल के तहत सबसे पहले काम करेंगे ब्रैकेट का, ब्रैकेट का काम सबसे पहले करेंगे। तो इस छह माइनस सात की वैल्यू क्या होगी, तो छह माइनस सात की वैल्यू होगी माइनस वन, तो यहां आ जाएगा भैया माइनस वन आ जाएगा, माइनस वन, माइनस वन। अब यहां इंटू है और आठ लिखा हुआ। अब देखिए जब भी आपके सामने में डिवीजन और मल्टीप्लीकेशन साथ में हो तो ये कहता है डिवीजन पहले मल्टीप्लीकेशन बाद में, लेकिन बेटा दोनों के ऑर्डर सेम होते हैं। जब भी डिवीजन मल्टीप्लीकेशन आए दोनों की वैल्यू समान है, दोनों में से कोई भी काम पहले कर सकते हैं। आपको लेफ्ट टू राइट मूव करना चाहिए, आपको लेफ्ट टू राइट मूव करना चाहिए। डिवीजन मल्टीप्लीकेशन में लेफ्ट टू राइट तो आसानी से कर सकते हैं। देखिए यहां है डिवीजन, पांच में माइनस एक से डिवाइड करेंगे तो ये माइनस माइनस इसको प्लस बना देगा और प्लस पांच अठे चालीस बन जाएगा। ये ये पूरा पार्ट कैंसिल होके बन जाएगा प्लस फोर्टी, ये पूरा पार्ट कैंसिल होके बन जाएगा प्लस फोर्टी। अब भैया सोल्व करेंगे चालीस पांच पैंतालीस और पैंतालीस और नौ क्या बन जाएगा चौवन, तो तीन डिवाइडेड बाई चौवन आ गया।
तीन डिवाइडेड बाय चौवन। अब नीचे सॉल्व कीजिए, फिर देखिए नीचे सबसे पहले अगर बात करें तो यहाँ ऑफ है, ऑफ का काम सबसे पहले होता है, ये देख लीजिए ऑफ का काम सबसे पहले, तो ये काम ये बन जाएगा सोलह बन जाएगा सिक्सटीन। अब डिवीजन और मल्टीप्लीकेशन डिवीजन में लेफ्ट टू राइट मूव कीजिए, चार चौके सोलह, सोलह से सोलह खत्म हो जाएगा, बचेगा एक, ये बनेगा चार एक पांच। भैया तीन चौवन को अठारह बार में काटता है, अठारह नीचे आ जाएगा, एक बटे अठारह पंचे नब्बे, वन अपॉन नाइनटी कहाँ है, बी, वन अपॉन नाइनटी सही जवाब। देखिए जो सिंप्लीफिकेशन के सवाल होते हैं बहुत सरल होते हैं, बस बच्चे से गलतियां तभी होती है जब वो बोडमास रूल को फॉलो नहीं करता, तब उससे गलतियां हो जाती है, वरना आसान सवाल होता है बहुत। देखिए क्वेश्चन कह रहा है, फिर से ब्याज का सवाल आ रहा है, कहता है किसी मूलधन पर 10 प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से साढ़े तीन वर्ष का साधारण ब्याज उनतीस सौ चालीस रुपया है, तो उसी मूलधन पर उसी दर से ढाई वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, लगभग वैल्यू पूछा जा रहा है। यानी ऐसे सवाल में बच्चा बड़ा घबराता है क्योंकि वैल्यू जब लगभग आती है तो यानी कैलकुलेशन तगड़ा होने वाला है, तो कैलकुलेशन के लिए तैयार रहिएगा। यहाँ पे कैलकुलेशन बहुत अच्छा कैलकुलेशन होगा, तो कैलकुलेशन के लिए तैयार रहिएगा। यहाँ देखिए कैसे सोल्व करते हैं ऐसे सवाल को। क्वेश्चन में कह रहा है कि साधारण ब्याज की दर 10 परसेंट है, साढ़े तीन वर्ष का ब्याज दिया हुआ, साधारण ब्याज यूनिटरी मेथड को फॉलो करता है, यानी एक साल में 10 परसेंट है तो तीन साल में 30 परसेंट होगा, साढ़े तीन है यानी आधे साल में पांच परसेंट होगा, यानी तीस प्लस पांच पैंतीस परसेंट का ब्याज है। साधारण ब्याज की वैल्यू है पैंतीस परसेंट, इसी पैंतीस परसेंट की वैल्यू बताई गई है उनतीस सौ चालीस, ये है थर्टी फाइव परसेंट की वैल्यू। बेटा फिर सुनिएगा ध्यान से, एक साल का दस परसेंट, तीन साल का तीस और आधे साल का पांच, तीस प्लस पांच पैंतीस परसेंट साधारण ब्याज है। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज यूनिटरी मेथड को फॉलो नहीं करता, ये सक्सेसिव मेथड को फॉलो करता है। यहां इस तरीके से नहीं निकाल सकते कि एक साल का दस तो तीन साल की तीस, ऐसे नहीं निकाल सकते। यहां सक्सेसिव का सूत्र लगता है और सक्सेसिव का फॉर्मूला कहता है जैसे 10 परसेंट है तो देखिए एक साल का 10 है, अगले साल का भी 10 होगा, मुझे ढाई साल का निकालना, ढाई साल का निकालना, एक साल का 10, अगले साल का भी 10, अगले आधे साल का 5 है। अब यहाँ सक्सेसिव मेथड लगाना होगा। सक्सेसिव मेथड ये फॉर्मूला यूज करेंगे आप, ये होता है एक्स प्लस वाई और plus x y upon hundred. इसको सोल्व करेंगे, 10 रखेंगे, 10 10 20, फिर 100 बटे सौ एक, यानी इसका मान 21 आ जाएगा। इसके कारण 21 आ गया। फिर 21 और 5 में सक्सेसिव लगाएंगे तो 21 एक्स, इसे एक्स मानेंगे, इसे वाई मानेंगे, एक्स प्लस वाई, दोनों का प्रोडक्ट 105 अपॉन हंड्रेड, तो ये आंसर आ जाएगा 26, 26 ये आ जाएगा 1.05, यानी आंसर जो आ गया आपका ये आ गया इक्कीस पांच छब्बीस में 1.05 जोड़ेंगे तो 27.05 परसेंट की वैल्यू, ये कैलकुलेट करना। तो अब इसे कैसे कैलकुलेट करेंगे, अगर 35 परसेंट की वैल्यू ये है तो एक परसेंट का मान होगा उनतीस सौ चालीस बटे पैंतीस, तो इतना परसेंट का मान क्या होगा सत्ताईस सत्ताईस पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट की वैल्यू क्या होगी, गुणा कर दीजिए, यही आंसर है। अब थोड़ा काट पीट ज्यादा हो रहा है, मैंने पहले ही कहा था कैलकुलेशन तो आएगा इस सवाल में, सोल्व कीजिए। दशमलव हटाएँगे तो दो जीरो तो यहाँ दिखाई दे रहे हैं, एक जीरो तो खत्म हो गया, पाँच से कटेगा सात बार में और पाँच से कटेगा पच्चीस पच्चीस और दो पांचों के बीस और एक, सात से ये कट रहा है सात चौके अट्ठाईस और एक सात दूनी चौदह, ये बन रहा है। तो भैया आंसर आ रहा है बयालीस इंटू पांच सौ इकतालीस अपॉन हंड्रेड, ये आ रहा है आंसर। अब इसको मल्टीप्लाई करके देखिए कि कौन सा सही जवाब आपका आने वाला है। बयालीस में पांच सौ इकतालीस अगर गुना करेंगे तो बयालीस एकम बयालीस के दो और बचा चार, और बयालीस चौके कितना हो जाएगा, बयालीस चार एक सौ साठ और चार दूनी आठ, एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ और चार एक सौ बहत्तर हो जाएगा ये, और बचेगा सत्रह, और बयालीस पंचे दो सौ दस, दो सौ दस में सत्रह जोड़ेंगे दो सौ सत्ताईस। तो भैया अगर यहां तो दस ही है, सौ मैंने लिख दिया, यहां दस ही है, दस से डिवाइड करेंगे यानी बाईस सौ बहत्तर दशमलव दो। देखिए बाईस सौ बहत्तर दशमलव दो तो नहीं है, लेकिन बाईस सौ बहत्तर है, यानी बी सही जवाब होगा। तो कैलकुलेशन से भागिएगा नहीं, ध्यान रखिएगा। जीडी में 25 सवाल में आपको ये मॉक टेस्ट करवाने का मकसद ही है कि आप समझे कि सारे सवाल आसान नहीं होंगे, 20 सवाल तो ऐसे होंगे जिसमें कुछ करना ही नहीं है, ऐसे ही आंसर। पांच सवाल ऐसे होंगे जिसमें थोड़ा सा तो कैलकुलेशन करें ताकि अच्छा बच्चा आ पाए उस एग्जाम में। तो ये पर्पस होता है एक्चुअली। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन कहता है किसी लंब वृत्तीय शंकु का आयतन 924 सेंटीमीटर क्यूब है, यदि उसकी लंबाई 18 सेंटीमीटर, बेसिकली लंबाई की नहीं बात कर रहा है ये, क्योंकि शंकु में लंबाई क्या होगी, ऊंचाई की बात कर रहा है ये, ये ऊंचाई की बात कर रहा है, ये एच की वैल्यू बात कर रहा है 18, ये बात कर रहा है 18। तो कहता है आधार का क्षेत्रफल क्या होगा, आधार वृत्ताकार होता है और इसका क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, ये निकालना आपको, ये फाइंड करना। आयतन दिया हुआ, देखिए वॉल्यूम जो होता है किसी शंकु का, कोण का, वो होता है one by three pi r square into h, और इसी का मान दिया हुआ 924। भैया एच की वैल्यू बता दी गई है कि एच का मान है 18, तो मुझे बताइए, और मुझे पाई आर स्क्वायर का मान कैलकुलेट करना, ये मान कैलकुलेट करना, पाई की वैल्यू पुट ही मत कीजिए, यही मान निकालना है। तीन इसको काटेगा छह में और छह काट लेगा पंद्रह छह के नब्बे, छह चौके चौबीस, यानी पाई आर स्क्वायर की वैल्यू होगी 154। यही आपसे पूछा जा रहा है, आधार का क्षेत्रफल एक सौ चौवन, सही जवाब हो जाएगा 154 राइट आंसर। अगला सवाल कहता है क्वेश्चन, यदि 30 व्यक्ति प्रतिदिन 8 घंटे काम करते हुए किसी काम को 30 दिन में कर सकते हैं, तो 40 व्यक्ति को प्रतिदिन कितने घंटे काम करना होगा ताकि वे उस काम को 6 दिन में पूरा कर पाएंगे? बेटा ऐसे क्वेश्चन को जब भी आप सोल्व करें, देखिए एक बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट है, उस रिजल्ट का प्रयोग करें कि M one T one upon W one Is equal to M two T two upon W two. Actual में M one E one T one होता है, लेकिन मैंने क्षमता को हटा दिया क्योंकि यहाँ समान प्रकार के मजदूर हैं, इसलिए क्षमता हटा दी है मैंने। तो देखिए एम वन टी वन, यहाँ मजदूर कितने हैं? तीस मजदूर हैं। कितना समय लेते हैं? एक दिन में आठ घंटा, तो दस दिन में आठ इंटू दस घंटा समय लेंगे। किसी काम को करते हैं, काम पता नहीं तो नीचे काम को एक मान लीजिए, इसी काम को यहां भी काम को, ये काम एक है वही काम ये भी कर रहा है, तो यहां अगर कोई भी काम रखेंगे वही काम यहां भी आएगा, तो ये भी खत्म हो जाएगा, ये भी वैल्यू खत्म हो जाएगी बेटा, ये भी वैल्यू खत्म हो जाएगी। कहता है उसी काम को 10 दिन में पूरा करने के लिए 40 व्यक्ति, व्यक्ति है 40, और 10 दिन काम करना, माना कि एक दिन में x घंटा काम करते हैं तो 10 दिन में x इंटू दस करेंगे। अब इसी x का मान कैलकुलेट करना, आंसर सोल्व कीजिए। देखिए मुझे ये दिखाई दे रहा है जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा, ये जीरो से जीरो ये कटता हुआ दिखाई दे रहा है, चार से आठ कट रहा है दो बारी में, और जीरो से ये जीरो खत्म हो रहा है, तो इधर बचा x और इधर बचा छह, यानी छह घंटे काम करने होंगे, छह घंटे प्रतिदिन काम करने होंगे, प्रतिदिन छह घंटे उसे काम करने होंगे। यहां पर क्या लिखा हुआ, छह दिनों में पूरा कर लें, यानी टाइम जो है मैंने दस लिख दिया, दस नहीं है यहां छह होगा, यहां छह होगा, मैंने डेटा गलत लिख दिया है, डेटा गलत लिख दिया। देखिए बेटा, जैसे पहले व्यक्ति की संख्या थर्टी है तो थर्टी, समय एक दिन में आठ घंटा तो दस दिन में दस इंटू आठ, बाद में मजदूर कितने हैं तो चालीस मजदूर है, चालीस मजदूर प्रतिदिन कितने घंटे काम करे कि काम छह दिन में पूरा हो जाए। माना कि प्रतिदिन एक्स दिन में, तो छह दिन में कितना, छह इंटू एक्स। अब सोल्व कीजिए, अब सही आंसर आएगा। छह इसको काटेगा पांच बारी में, और ये जीरो से जीरो खत्म हो गया, और चार काटेगा आठ को दो बारी में, यानी पांच दूनी दस, एक्स का मान दस घंटे आएगा, टेन घंटे, टेन घंटे राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी सही जवाब होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि इन संख्याओं का औसत दिया हुआ है, ये सब संख्याएं हैं, इनका औसत है तो x का मान बताएं। देखिए ऐसे सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं, तो बेटा ध्यान रखना कि एवरेज बराबर होता है सम अपॉन नंबर, तो यहां से हम सम कैलकुलेट कर सकते हैं। सम की जो वैल्यू होगी वो होगी एवरेज इनटू नंबर, या इसे आप भाषा के रूप में भी पढ़ सकते हैं कि औसत सबकी वैल्यू होती है। तो यहां कितना मान लिखा हुआ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ संख्या है, सबकी वैल्यू अंठावन दशमलव पांच है, तो पूरे आठ संख्या का योग क्या होगा, योगफल क्या होगा, योगफल होगा अंठावन दशमलव पांच इंटू आठ, ये इनका योग आ गया।
अब इन संख्याओं का योग क्या होगा, तो संख्याओं का योग करेंगे, x को सेपरेट कर लेते हैं और फिर योगफल निकालते हैं, एक प्लस दो तीन, नौ तीन बारह, बारह छह अठारह, अठारह आठ छब्बीस, छब्बीस तीन उनतीस, उनतीस एक तीस, तीस का जीरो बचा तीन, नौ तीन बारह, बारह आठ बीस, सात सत्ताईस, सत्ताईस पांच बत्तीस, तीन पैंतीस, पैंतीस चार उनतालीस और उनतालीस तीन बयालीस, तो ये चार सौ बीस आ रहा है। इसको अगर आप सोल्व करेंगे तो ये आठ पंचे चालीस के तो जीरो बना बचा चार, अठी अठी चौसठ, चार अड़सठ छह, आठ पंचे चालीस और छह छियालीस, यानी चार सौ अड़सठ है ये। बताइए x की वैल्यू क्या होगी, चार सौ बीस उधर लेकर जाएंगे, चार सौ अड़सठ में से चार सौ बीस घटाएंगे तो आंसर कितना हो जाएगा, अड़तालीस, अड़तालीस राइट आंसर हो जाएगा, अड़तालीस जहां है ऑप्शन डी, डी सही जवाब होगा इस सवाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें और आखिरी सवाल है ये, लास्ट क्वेश्चन है और क्वेश्चन है औसत का, औसत का सवाल है ये। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कहता है एक परीक्षा में एक कक्षा में 30 छात्रों के द्वारा प्राप्त अंकों का माध्य, माध्य का मतलब ही औसत होता है, अंठावन दशमलव पांच है। बाद में यह ज्ञात हुआ कि त्रुटिवश एक छात्र का प्राप्तांक 75 के स्थान पर संतावन लिख दिया गया, 57 लिख दिया गया। तो कहता है सही माध्य ज्ञात करें। बेटा उसका औसत है 58.5, लेकिन ये औसत सही नहीं है, ये गलत है, इसे सही बनाना। कैसे सही बनाएंगे, तो देखिए उसने गलती क्या किया, उसने 75 के स्थान पर संतावन लिख दिया, 75 के स्थान पर संतावन लिख दिया, यानी संतावन को 75 बनाना होगा। संतावन को 75 बनाने के लिए 18 जोड़ना होगा। आप इसमें भी 18 जोड़ दीजिए, इसमें भी 18 जोड़ दीजिए, आंसर आ जाएगा। लेकिन औसत कहता है कि यहां कोई भी चीज जब आप जोड़ते हैं तो एवरेज रूप से जुड़ता है, यानी ये जो संख्या जुड़ी है ना, ये टोटल कितनी संख्याओं का औसत है, तो ये टोटल संख्याएं 30 है, तो 30 संख्याओं में ये बट जाएंगी, ये 30 संख्याओं में बट जाएंगी। 3 से कटेगा 10 में, 3 से कटेगा 6 में, छह बटे दस यानी 0.6 हो जाएगा। 58.5 प्लस 0.6, छह पांच ग्यारह और अंठावन एक उनसठ, उनसठ दशमलव एक राइट आंसर होगा। 59.1 सही जवाब होगा इस सवाल का। तो देखिए इसी के साथ मैं इस सेशन को एंड कर रहा हूं। ये SSC GD का प्रैक्टिस सेट 5 था जो इस जगह पर समाप्त हो रहा है। आप इस वक्त तक पूरा सवाल सॉल्व करने के बाद जरूर बताएं कि आप कितने क्वेश्चन खुद से कर पा रहे हैं। वो बहुत जरूरी है एनालिसिस करना कि कितना सवाल आपसे बना है। इसके अगले सेशन में हम लोग मिलेंगे SSC GD की प्रैक्टिस सेट 6 लेकर। आशा है कि आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। आप SSC GD के लिए अभी से डेली बहुत अच्छे से पढ़ेंगे तो एग्जाम के टाइम में सारी चीजें आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी और गोल अचीव करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो डेली पढ़ाई करते रहें, पढ़ाई से कटे नहीं। अगर आपको जॉब चाहिए, सरकारी जॉब, तो उसकी एक ही चीज है, कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी होना चाहिए। ठीक है, तो इसी के साथ विदा लेते हैं आपसे। सबको मेरा शुभ रात्रि, जय हिंद।